नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। रोटी, कपड़ा और मकान तो बेहद जरूरी है, लेकिन जरूरी यह भी है कि आपकी निजता को कोई लूट ना जाए। लेकिन इस समय लूटा जा रहा है। WhatsApp का कहना है कि पेगासस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके दुनिया भर के लगभग 1400 लोगों की जासूसी की गई। इसमें लगभग दो दर्जन भारतीय भी शामिल हैं और इन भारतीयों में पत्रकार हैं और मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं। और इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं डिजिटल मामलों के जानकार प्रबीर। तो प्रबीर, बहुत जटिल मुद्दा है, पेगासस क्या है, WhatsApp कैसे काम करता है, जासूसी क्या है, इसे हमारे सामान्य दर्शकों को।
देखिए, WhatsApp के लोग इस्तेमाल इसलिए कर रहे थे कि उसमें एंड टू एंड इंक्रिप्शन है, तो आप किसी और से अगर WhatsApp पे बात करेंगे तो बीच में, क्योंकि वो एक टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के ऊपर से जाता है, बीच में उस चीज़ को, उस कम्युनिकेशन को कोई पढ़ नहीं पाएगा। इसका मतलब सरकारी एजेंसी भी उसको पढ़ नहीं पाएंगे इस एंड टू एंड इंक्रिप्शन के वजह से। तो पेगासस सॉफ्टवेयर जो एक इजरायली कंपनी की बनाई गई है और वो सिर्फ सरकारी एजेंसीज को ही बेचते हैं दुनिया में, उनका ये कहना है हम किसी और को नहीं बेचते, सिर्फ सरकारी एजेंसीज को बेचते हैं। तो ये पेगासस सॉफ्टवेयर से चौदह भारतीय नागरिकों की उसकी स्मार्टफोन जहाँ के जिसके ज़रिए WhatsApp मैसेजिंग किया है उन्होंने, वो स्मार्टफोन हैक की गई है। हकीकत तो ये एक हैकिंग है, इसको ना सम और किसी चीज़ को समझे। हैकिंग करने के लिए आपके पास मैसेज आती है, वीडियो मैसेज आती है, दूसरे तरह के messages, group talk, group communication में आपको इनवाइट करते हैं, तो आपने क्लिक कर लिया तो आप उस पर लिंक आपके कंप्यूटर में वो रह जाता है, जिसके ज़रिए ये आपका सॉफ्ट एक सॉफ्टवेयर मैलवेयर जिसे कह सकते हैं, वो आपके कंप्यूटर, आपका कंप्यूटर या आपका स्मार्टफोन जो एक कंप्यूटर ही है एक हिसाब से, उसके अंदर चला जाता है।
हम्म हम्म
तो वो एक बार जाता है तो आपके जितने स्मार्टफोन की कंटेंट है, चाहे फ़ोन नंबर्स हो, कॉन्टैक्ट्स हो, तस्वीर हो, कम्युनिकेशन, जितना आपके मैसेजेस है WhatsApp से लेकर ईमेल तक, सब उनको जो हैक किए हैं उनके पास पहुंच पहुंचना पहुंचाना दिक्कत की बात नहीं होती है। तो एक हिसाब से आपका फ़ोन जो आप कह रहे थे लूटा जा रहा है, इसका मतलब आपके फ़ोन के सारे कंटेंट लूट के और कहीं जा रहा है।
हम्म हम्म
पर इस पर गैर करने की बात यह है, जो चौदह नागरिकों की आपने जिक्र किया है हिंदुस्तान में, वो सब उस वक्त जो Bhima Koregaon के नाम पे बहुतों को ऊपर केसेस दर्ज की गई थी, ये लोग उसके, उनके साथ उनकी दोस्ती थी, इनसे जान पहचान थी या क्लोज कम्युनिकेशन में थे, ये तो उनके लॉयर्स थे।
हम्म
तो ये सब देखते हुए लगता है कि ये भी तो सरकारी एजेंसी की ही शायद ये कारनामे हैं, क्योंकि इसमें इजरायली कंपनी अगर सही कह रहा है, सिर्फ वो सरकारी कंपनियों को देता है और ये चौदह लोग सरकार के निगाह में थे, वो भी साफ है कि इसकी जो केसेस वगैरह बाद में दर्ज की गई है, उस वक्त दर्ज की जा रही थी।
हम्म। सरकारी।
इसको देखते हुए तो लगता लगता तो ही है कि सरकार की कोई एजेंसी ने इस काम को किया है।
हम्म।
अब सरकार WhatsApp को, फेसबुक को पूछ रहे कि फेसबुक व्हाट्स अब जानते ही WhatsApp को खरीद लिया है तो उसको पूछ रहे हैं, तो ये तो लगता है कि एक दिखावा है, असलियत पे उनकी कोई एजेंसी ने इस काम को किया है।
हम्म। हाँ, ये भी नहीं बता रहे हैं कि उन्होंने खरीदा है कि नहीं खरीदा है, इसको उजागर करना चाहिए। आपने बहुत महत्वपूर्ण बिंदु कही कि सरकार ही केवल उसको खरीद सकती है। तो इसी पर बात इजराइल का ये कहना है कि इसी पर ये बात आता है कि हम कहते हैं कि हमारा फोन गायब हो गया, सर्विलांस पर डाल दें, और इलीगल हैकिंग जैसी बातें होती हैं, तो इन दोनों के बीच में अंतर क्या होता है?
इजराइल का ये कहना है। देखिए, ऐसा है कि जब सरकार लीगली अपना अधिकार जताता है तो उसके ज़रिए आपका जितने टेलीफोन के ज़रिए आप कम्युनिकेशन करते हैं वो उसको वो सुन सकता है, ठीक है। तो वो उसकी अधिकार है टेलीकम्युनिकेशन एक्ट के तहत जो है उसके अंदर प्रोविज़न है कि अगर सेक्रेटरी पद का कोई ऑफिसर उसको साइन करता है तो वो एक्सेस आपको मिल सकता है। होम सेक्रेटरी, मेरे ख्याल से होम सेक्रेटरी की दस्तखत की ज़रूरत है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हकीकत तो ये है, होम सेक्रेटरी के दस्तखत इस वक्त जिसको बल्क सर्वेलेंस कहते हैं, पाँच हज़ार सात हज़ार लोगों को एक साथ दस्तखत हो रही है, तो ऐसे नहीं कि इंडिविजुअल जो जान जात पर जांच पड़ताल होनी चाहिए इसका दस्तखत करने के लिए वो हो रहा है।
हम्म, हम्म।
तो एक हिसाब से हिंदुस्तान चाहे अमेरिका हो चाहे दूसरे देश हो, सभी जो है कि एक बल्क सर्वेलेंस के रास्ते पे गए हैं। पर ये आपकी दूसरों से बातचीत को टैप करने की बात है। ये जो हुआ है अभी जिस चौदह व्यक्तियों की हम बात, चौदह लोगों की हम बात कर रहे हैं, ये अलग चीज़ है।
हम्म, हम्म।
क्यों? क्योंकि इनका फ़ोन हैक करके इनके फ़ोन के अंदर जितने सारे चीज़ है उसको ले लेना, ये इस दस्तखत के बल्क सर्वेलेंस के वारंट के ज़रिए नहीं हो सकता। इसके लिए अलग से आपको जुडिशियल मैजिस्ट्रेट से आपको सर्च वारंट करके आपको फ़ोन उनको सर अपने कब्जे में लेना पड़ेगा, तभी ये कर सकते हैं।
हम्म।
ये तो भारत की कानूनी जो व्यवस्था है उसके तहत इसकी करने की कोई जगह है नहीं। तो ये भारतीय कानून के अनुसार एक इलीगल एक्ट है, चाहे इसको सरकार करे और कोई करे।
हम्म, हम्म।
अब जानते हैं सरकारी नुमाइंदे या सरकारी जो आ, डिपार्टमेंट्स होते हैं वो भी गैर कानूनी काम कर सकते हैं।
हम्म।
अगर गैर कानूनी काम करते हैं तो उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। तो ये खबर के बाद सवाल ये है किसने किया, उसके खिलाफ क्या एफआईआर दर्ज किया गया, क्या सरकार ने इसके बारे में कोई कदम लिया, ये सवाल आते आती है। और उसके लिए जो उसको छुपाने के लिए लग रहा है कि सरकार अब WhatsApp को फेसबुक को पूछ रहे किसने दिया, कैसे किया, तो ये तो दिखावा है एक हिसाब से, क्योंकि जब इलीगली फ़ोन हैक्ड हुआ है तो फेसबुक की परमिशन से तो हुई नहीं है, तो किसने किया, ये जांच पड़ताल कौन करेगा, ये सवाल है।
ठीक, हाँ। हम्म।
और सरकार की जिम्मेदारी है ये जवाब देना कि पेगासस सॉफ्टवेयर उन्होंने खरीदा है या नहीं खरीदा है, जिसका भी जवाब देने से अभी तक इन्होंने इनकार किया, ये जवाब नहीं दिया है।
राइट टू प्राइवेसी के बारे में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी आ चुका है और आप भी सवाल उठा रहे हैं कि किसने किया, उस पर एफआईआर दर्ज होना चाहिए। तो इसके कानूनी पक्ष क्या हो सकते हैं, कानूनी क्या रास्ता हो सकता है? और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो कोई ऐसी कोई बहस दिखती है कि साइबर सिक्योरिटी को लेकर के, निजता की सुरक्षा को लेकर के कुछ बातें दिखती हैं?
देखिए, कानूनन आपके कोई भी चीज़ जो आपके डिवाइस पे है, इस पर आपका निजी अधिकार है, ये प्राइवेट प्रॉपर्टी है। इंफॉर्मेशन भी एक प्राइवेट प्रॉपर्टी के तौर पे ट्रीट करना चाहिए। जैसे हमारे बैंक के पासवर्ड है, ये तो किसी किसी और को नहीं मिल सकता है मेरे इजाज़त बिना।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो इस तरह के बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम प्राइवेटली रखना चाहते हैं। हो सकता है कोई निजी ख़ास व्यक्ति का कुछ हमारे पास कम्युनिकेशन है जो हम बार बार देखना चाहते हैं, मोहब्बत की किस्से हो सकते हैं जो हम देखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हाँ।
ये पब्लिकली हम किसी को देना नहीं चाहेंगे क्योंकि हमारे जो आपने कहा निजता की सवाल है, प्राइवेसी की सवाल है, और सुप्रीम कोर्ट इसको एक इंडिविजुअल राइट के तौर पे इसका एक फंडामेंटल राइट में शामिल किया है।
बहुत हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इसके बाद जो ये चीज़ें जो है, ये सब इलीगल एक्ट इसीलिए है कि सरकार भी करेगी तो इसको इलीगल करार देनी पड़ेगी। तो ये ना समझिए कि सिर्फ इलीगल इसलिए है, कोई भी व्यक्ति करेगा तो ये इलीगल है, पर सरकार करेगा तो इलीगल नहीं है, क्योंकि सरकार की कुछ क्षमताएं ऐसी है, जैसे मृत्युदंड में लोगों को मारने की भी अधिकार है, पर कानून के तहत इलीगल नहीं।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
<laughs> ऐसा नहीं कि आपको आके मार दे क्योंकि मृत्युदंड के अधिकार सरकार के पास है, उसको कानून के रास्ते से मृत्युदंड अगर कोर्ट मानते है तभी हो सकती है। यहाँ भी आपके फ़ोन पे कोई अगर चीज़ें हैं तो उसको अगर सरकार देखने चाहे उसके लिए सर्च वारंट चाहिए, और किसी तरीके से करेंगे तो इलीगल है और सरकार भी इलीगल काम कर रहे हैं, कर, कर रहे, कर रहे हैं। और जो सरकारी नुमाइंदे इसको किए हैं वो भी कानूनी तौर पे दोषी है और उनके खिलाफ भी कार्य होना चाहिए।
आपसे अंतिम सवाल, बहुत सारे लोग कहते हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी है कि ये सब भी काम किए जाएं, तो इसके बारे में आपकी क्या राय है?
सीधी सी बात है, राष्ट्र सुरक्षा के लिए जो भी की जानी चाहिए वो कानून के अंतर्गत होने की ज़रूरत है। गैर कानूनी तरीके से अगर हो रहा है, इसका मतलब राष्ट्रीय सुरक्षा की सिर्फ सिर्फ सवाल नहीं है, इस पे और भी चीज़ें जुड़े हुए हैं। दूसरे राजनीतिक पार्टियों को हैक करने की संभावना हो सकती है। तो अगर ऐसी अधिकार सरकार को दी जाती है कि बिना कोई कानूनी बंदिश के वो कुछ भी कर सकते हैं, तो उसको जनतंत्र नहीं कहेंगे, उसको लोकतंत्र नहीं कहेंगे, उस पर और कुछ तंत्र बताना पड़ेगा। लोकतंत्र के तहत जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार लोगों की इंसान की है, उस इंसानी अधिकार को खंडित करके राष्ट्र सुरक्षा नहीं हो सकता। राष्ट्र सुरक्षा राष्ट्र के लोगों की सुरक्षा, तो राष्ट्र और लोग अलग-अलग नहीं है, इसीलिए इसको लोकतंत्र कहा जा रहा है, गणतंत्र कहा जा कहा जा रहा है, जनवाद कहा जा रहा है।
हम्म, हम्म।
जनता के अलावा जनवाद नहीं हो सकता है। तो मैं नहीं समझता राष्ट्र सुरक्षा और आम इंसान की सुरक्षा अलग-अलग चीज़ है।
शुक्रिया इस गंभीर विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु, सोचिएगा कि क्या आप चाहते हैं कि आपकी सारी जानकारियां दुनिया में उजागर हो जाए? शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.